हाय, आज मैं बना रही हूँ banana cake और ये cake देखिए कितना फ्लफ़ी सा बना हुआ है, सुपर मॉइस्ट रहता है और घर पे अवेलेबल cheezo से aasani se बन जाता है। इसमें मैं एक डालने वाली हूँ सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी, ज़रूर वीडियो एंड तक देखिएगा। जो कि मैंने इसमें pake hue kele यूज़ किए हुए हैं, riped bananas, तो वो बहुत ही मॉइस्ट बनता है। थोड़ा सा ज़्यादा पक भी जाए तो ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं होता है। आप देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी सा बना है, एकदम मॉइस्ट दिख रहा है, खाने में बड़ा मज़ा आता है और तीन चार दिन आराम से टिकता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने पास दो bananas है, थोड़े से ओवर riped है, फ्रिज में पड़े थे तो मैंने सोचा इसका banana cake बना लेते हैं। तो इसको हम पील लेंगे अच्छे से और मैश कर लेना है। सबसे पहले तो जितना हो सके अच्छे से इसे मैश कर लेना है। ये देखिए मेरे पास एक फोक अवेलेबल है, मैं इससे मैश कर रही हूँ। आपके पास अगर पाव भाजी मैशर है या रोटी हम सेकते हैं उससे भी आप मैश कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाला है आधा कप जितनी शक्कर, और ये मैंने पाउडर शुगर नहीं यूज़ की है, नॉर्मल शक्कर यूज़ की है क्योंकि हमने बनाना यूज़ किए हैं, ये आराम से मेल्ट हो जाती है। और इसमें हम दूध भी डालेंगे। थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ vanilla essence. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही आप मिक्स करते जाएंगे शक्कर इसमें अच्छे से घुल जाती है, मेल्ट हो जाती है। फिर मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप जितना तेल। तेल थोड़ा सा कम चलेगा बट बिल्कुल भी ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो cake जब बेक होगा तो तेल छूटने लगता है। तेल की जगह पे आप बटर या घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें हल्का सा मैंने दूध डाला है। दूध करीबन वन फोर्थ कप लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा, बट धीरे धीरे डालना है, एक साथ में नहीं डालना है। फिर डेढ़ कप जितना maida हमें इसमें छान के डाल देना है। मैदे को हमेशा छान के ही डालना होता है क्योंकि उससे एरेशन बहुत अच्छा आता है cake में। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच जितनी baking powder और आधा चम्मच baking soda. ये यही रेशियो में हमेशा डालना होता है जब भी आप कोई tea time cake या नॉर्मल cake बना रहे हो तब भी। और जिस तरह मैं दिखा रही हूँ उसी तरह ये बैटर को मिक्स कर लेना है। इसे कट एंड फोल्ड मेथड बोलते हैं। एक ही डायरेक्शन में स्पैचुला को घुमा के बीच में से कट करते जाना है और इस तरह मिक्स करना है। अब एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट chocolate flavour का कॉम्प्लान। आपके पास जो भी अवेलेबल है आप डाल सकते हो, चाहे तो चोको पाउडर डाल सकते हो या तो chocolate flavour का पीडियाश्योर, कॉम्प्लान, हॉर्लिक्स, कुछ भी आप इसमें डाल सकते हो। यह है ना एक चॉकलेट का बहुत ज़्यादा नहीं बट हल्का सा फ्लेवर देता है जो banana cake को बहुत ही एनहांस करता है। हमने हल्का सा vanilla essence भी डाला है तो ये कॉम्बिनेशन बहुत ही सही लगता है। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर से दूध डाल के कंसिस्टेंसी एडजस्ट करनी है। ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए, ना कि बहुत गाढ़ी ना कि बहुत पतली।
अब सबसे पहले ना ये बनाना शुरू करने से पहले मैंने एक आ, मेरे पास एल्यूमिनियम का तपेला है, उसको ग्रीस करके रखा था बटर और मैदे से। आपके पास cake मोल्ड है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। पर जैसे मैंने बताया घर पे बहुत आसानी से जो अवेलेबल चीज़ें हैं उससे बनाना मैं आपको सिखाऊंगी। तो एल्यूमिनियम का एक पतीला था, उसी में मैं बना रही हूँ इसे। बस ये सारा जो मिक्स है cake का बैटर इसमें डाल देना है। और जब तक हम ये मिक्स कर रहे थे तब तक मैंने गैस पे एक कढ़ाई भी गरम कर ली है, प्री हीट कर ली है। उसमें हमें रख के बेक करना है। ये देखिए एक कढ़ाई में मैंने कुकर की डिश रखी थी, इसे ऑलरेडी थोड़ा सा गर्म कर लिया है। उसमें बैटर रख के ढक देना है लीड से और 35 से 40 मिनट तक अच्छे से पका लेना है। स्टार्टिंग में दो मिनट फ्लेम हाई रखनी है, उसके बाद स्लो टू मीडियम रखनी है। 35-40 मिनट बाद हमें चेक कर लेना है ये पका है कि नहीं। कोई भी आप चाकू या टूथपिक डाल के चेक कर सकते हैं। अगर बैटर नहीं चिपक रहा है तो वो अच्छे से पक गया है। ये देखिए कितना फ्लफ़ी हो गया है। अब नॉर्मल जो cake को हम पलटते हैं वैसे एक डिश में रख के पलट लेंगे और मोल्ड के ऊपर थोड़ा सा टैप करके cake को निकाल देंगे। पतीला या मोल्ड ठंडा हो उसके बाद ही cake को निकाल देना है। ये देखिए कितना गोल्डन सा कलर आया है इसे बाहर से, बहुत ही फ्लफ़ी बना है, आप देख सकते हैं। और अंदर से ये सुपर मॉइस्ट है। ये देखिए बच्चों को ये बहुत पसंद आता है और तीन चार दिन आराम से टिक जाता है। इसमें आप चाहिए तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, चोको चिप्स डाल सकते हैं, जो भी आपका मन चाहे आप इसमें स्टफिंग अंदर डाल सकते हैं। काफ़ी लोग ना banana walnut cake भी बनाते हैं, तो वॉलनट्स अगर आपको पसंद है आप वो भी डाल सकते हो। मेरी बच्ची को और मुझे ना पर्टिकुलरली कोई नट्स आए cake में वो पसंद नहीं है तो मैंने नहीं डाला। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर इसमें आया है और बहुत फ्लफ़ी बनाया है। ये जो साइड का गोल्डन क्रस्ट होता है ना वो बहुत ही टेस्टी लगता है ऐसे वाले केक्स में। और ये वाले पर्टिकुलरली जो cake होते हैं ना, जैसे हम सूजी का cake बनाते हैं, बनाना का cake मैंने आपको दिखाया है, ये वाले cake में आइसिंग क्रीम की भी ज़रूरत नहीं होती है, ऐसे ही आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। जस्ट tea time cakes है ये। ये देखिए इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, घर पे अवेलेबल है वही चीज़ों से बन जाते हैं।